एक ऐसा कृष्ण मंदेर जहां रात में दना मना है समय समय पर धर्थी पर कई देवी देवताओं ने मानव रूप में जन्म लिया है उनमें से ही एक है भगवान विश्णू के अवतार श्री कृष्ण वैसे तो हम सबने बचपन से ही भगवान श्री कृष्ण के किस्से कहानियों और उनकी बाल्यकाल के लिलाओं के बारे में अलग-अलग माध्यमों से सुना है इसी कड़ी में अगर भगवान के अस्तित्व को और गहराई से जानना और समझना है तो आपको जाना होगा मतुरा से कुछ दूरी पर स्थित व्रिंदावन के करीब निधिवन में ऐसी मायता है कि निधिवन ही वो स्थान है जहां आज भी श्री कृष्ण रादा संग रास रचाते हैं तो चलिए निधिवन की महिमा और इसके रहस्यों के बारे में आपको बताते हैं व्रिंदावन आने वाला हर शद्धालु और परियटक निधिवन के दर्शन जरूर करता है ऐसा माना जाता है कि यहां रोज राद को भगवान श्री कृष्ण रादा राधी के साथ रास रचाने बधारते हैं शाम की आरती होने के बाद निधिवन पूरा खाली हो जाता है मंदिल परिसर में दूर दूर तक कोई नजर नहीं आता कहा जाता है कि वरिंदावन में सबसे ज़्यादा बंदर अगर कहीं है तो वो स्थान है निधिवन लेकिन राध को ये सारे बंदर भी इस स्थान को छोड़ कर चले जाते हैं बंदरी नहीं बलकि कोई भी जीव जन्तू पसुपक्षी शान के बाद यहाँ नजर नहीं आता है यहाँ के लोगों का दावा है कि ये सदियों से चला आ रहा है निधिवन में राध को रुकने की मना ही है ऐसा भी कहा जाता है कि अगर कोई यहाँ छिपकर रास लीला देखता है तो वो अगले ही दिन अपना मांसिक संतुलन खो बैठता है